स्वागत है आपके एक नई वीडियो में। भाई आपको open campus का नाम पता है क्या? नहीं पता। भाई open campus फॉर श्योर उन लोगों को पता होगा जिन्होंने binance के ऊपर अभी हाल ही में ही पार्टिसिपेट किया था। एक लॉन्च पैड के ऊपर प्रोजेक्ट आ रहा है binance की तरफ से जिसका नाम है open campus. शायद आपने मेरी वीडियो देखी होगी, शायद आपने पार्टिसिपेट किया होगा, क्योंकि मेरे काफ़ी भाइयों का मेरे पास क्वायरी आई है कि भैया हमने पार्टिसिपेट कर लिया, हमें कितने टोकन मिलने वाले हैं। भाई आज हम बात ये नहीं करेंगे कि हमें कितने टोकन मिलने वाले हैं, लेकिन हम बात करेंगे कि अगर एक लास्ट स्टेप बचा हुआ है, अगर आपने वो नहीं करा, जो कि काफ़ी मेरे भाई नहीं कर रहे, तो भाई आपको open campus जो टोकन है वो आपको नहीं मिलने वाले। सिंपल क्लियर मैं आपको बताने वाला हूं। एक लास्ट स्टेप है भाई, मेरे से भी ये स्टेप छूट गया था, मैं नहीं चाहता कि आप में से किसी से ये स्टेप छूट जाए, तो मैं आपको फटाफट पहले ये बता देता हूं। फिर बात करने वाले हैं P2P scam के बारे में। एक बहुत बड़ा आ, कह सकते हो बहुत बड़ा स्कैम चल रहा है भाई क्रिप्टो करेंसी मार्केट में, जिसके ऊपर आपको देखना है, सीखना है, बचना है और ये गलतियां आपको नहीं करनी अगर आप क्रिप्टो के मार्केट के अंदर हो। भाई मैं लगातार कई लोगों से के साथ कनेक्ट कर रहा हूं, काफ़ी मेरे भाइयों के पास मेरे पास कॉल आए कि भैया हमने ना P2P किया था और P2P में क्या दिक्कतें आ रही हैं, ये आगे बात कर लेंगे। पहले मैं आपको binance का जो मुद्दा है वो बता देता हूँ। तो बेसिकली आपको सीधा binance के ऊपर आना है। binance के ऊपर आने के बाद मैंने ऑलरेडी आपको बताया हुआ है कि लॉन्च पैड के ऊपर आके आपको क्या करना है, यहाँ पर जो open campus है अगर आपको उसके अंदर पार्टिसिपेट करना है तो आपको अपने स्पॉट के ऊपर BNB token रखने पड़ेंगे, ठीक है। तो आज क्या हुआ है भाई, आज इनका जो सब्सक्रिप्शन है वो स्टार्ट हो चुका है। यहाँ पर आपको नीचे आना है और जहाँ पर कमिट लिखा हुआ है ना, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ऑल का ऑप्शन क्लिक करना और कमिट कर देना, यानी कि अब आपने सब्सक्राइब कर लिया है, ठीक है। काफ़ी मेरे भाइयों ने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ। देखो आपने BNB अगर होल्ड करे हुए हैं वो एक अलग मुद्दा है, लेकिन यहाँ पर आके कमिट करना भाई वो एक अलग अलग मुद्दा है। अगर आपको टोकन चाहिए तो भाई आपको ये स्टेप करना पड़ेगा, यहाँ पर आके कमिट कर देना, ठीक है। जब आप कमिट कर दोगे तो आपका जो है स्टार्ट हो जाएगा। और अब मैं आगे आपको बताता हूँ कि किस टाइम तक आपको ये टोकन मिल जाएंगे, ठीक है। तो टोकन का कैलकुलेशन टाइम चल रहा है अभी ढाई बजे तक, उसके बाद I guess fifteen thirty यानी कि fifteen thirteen thirteen fourteen fifteen, साढ़े तीन बजे के बाद यहाँ पर टोकन अपने डिस्ट्रीब्यूट होने लग जाएंगे। और आज 28 तारीख है तो 28 तारीख से ही ये सब कुछ होने वाला है। तो यहाँ पर आके कमिट ज़रूर कर देना, अदरवाइज आपको टोकन नहीं मिलने वाले। अब भाई P2P scam के बारे में बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले आप ये एक ट्वीट देखो, ये किसी भाई का है। ये कह रहे हैं कि मैं ट्रेड कर रहा हूँ P2P के ऊपर 15-16 दिन से, ठीक है। और इनका जो binance अकाउंट है भाई वो दो बार फ्रीज हो चुका है, ठीक है, जनवरी के अंदर। और इन्होंने बताया Binance please give us and support, मतलब binance की तरफ से कोई भी सपोर्ट नहीं मिल रहा, जो साइबर क्राइम है इनका अकाउंट ऑलरेडी फ्रीज कर चुकी है। अब मुद्दा क्या है, मुद्दा भाई ये है, मैं आपको पहले एक एक एग्जाम्पल बताता हूँ। बेसिकली परसों मेरे भाई, एक भाई है हमारे, बहुत पुराने सब्सक्राइबर्स हैं, स्टूडेंट भी रहे मेरे, उनका मेरे पास कॉल आया कि भैया मैंने ना P2P करा, ठीक है। मैंने क्या करा, मैंने यूएसडीटी बाय करने थे, मैंने पैसे भेज दिए हैं, लेकिन उधर की साइड से मुझे यूएसडीटी नहीं मिले। भाई वो प्रॉब्लम अभी तक भी सॉल्व नहीं हुई है, वो P2P के ऊपर है, ठीक है। एक तो तरीका ये है स्कैम करने का, यानी कि आपसे पैसे ले लो, पैसे लेने के बाद आपको भाई क्या आपको यूएसडीटी नहीं भेजे जा रहे सामने से। अब मुझे नहीं पता कि binance इसमें किस तरह से काम कर रहा है, binance क्या कर रहा है, binance को ये मुद्दे देखने चाहिए, ये बहुत पुराने हो चुके हैं। अब लेटेस्ट भी निकल के आए मेरे भाई कि एक, मैं नाम नहीं लूँगा यहाँ पर क्योंकि मुझे यहाँ पर नाम आपका मतलब मुझे लगता है कि नाम नहीं लेना चाहिए। तो बेसिकली ये एक है जिन्होंने कि P2P करा था, ठीक है। यहाँ पर आप देख लो P2P इन्होंने करा था और P2P करने के बाद ये इनकी ट्रांजैक्शन है, इन्होंने लगभग पचास हज़ार रुपये क्या करे थे, अपने यूएसडीटी भेजे थे, बेचे थे, है ना, और इनके अकाउंट में पचास हज़ार पचास हज़ार पचास हज़ार रुपये आ गए, ठीक है, क्योंकि P2P से सेलिंग करी थी यूएसडीटी की, सामने वाली पार्टी ने इनको पैसे भेज दिए। अब क्या दिक्कत हुई भाई, थोड़े दिन बाद ही इनका जो अकाउंट था भाई वो कर दिया गया फ्रीज। क्यों? क्योंकि जो सामने वाली पार्टी थी शायद उसने, शायद मैं यहाँ पर लगा रहा हूँ, शायद उसने यहाँ पर एक रिपोर्ट डाल दी थी कि भैया जो मेरा जो पैसे हैं वो गलती से इनके अकाउंट में चले गए। हालांकि करा P2P था, लेकिन ये बता दिया कि भैया गलती से मेरे जो पैसे इनके अकाउंट में चले गए। बैंक के पास ये एक कह सकते हो एक रिपोर्ट आई, रिपोर्ट के बाद बैंक ने क्या करा, साइबर क्राइम में कांटेक्ट करा और इनके भैया अकाउंट फ्रीज करवा दिए गए, ठीक है। अब binance से काफ़ी हेल्प मांग रही हैं, ये है साहिल कुमार, देख लो भाई आप खुद देख लो, डिस्प्ले पे मैंने लगा हुआ है। अगर ये बंदे से अगर आप P2P करने की सोच रहे हो तो बिल्कुल मत करना, क्योंकि ये बंदा क्या स्कैम कर रहा है और ऐसे बहुत सारे बंदे और हैं P2P के ऊपर जो कि स्कैम कर रहे हैं। अब इसके बाद क्या हुआ, देखो इनके यूएसडीटी भी चले गए, ठीक है, ऊपर से क्या है इनके अकाउंट भी फ्रीज हो गए। और तीसरी बात आप देखो कि भैया जो साइबर क्राइम वाले हैं वो इनसे पूछ रहे हैं, यहाँ पर देखो एक स्क्रीनशॉट है, ये मैंने देखा था कि साइबर क्राइम वाले हैं ये कहाँ से आया है और क्यों आया है। मतलब साइबर क्राइम वाले ये आ, इनसे सवाल कर रहे हैं कि ये पैसा बताओ कहाँ से आया है और क्यों आया है। तो भैया देखो अगर आप P2P करोगे या क्रिप्टो से आप ट्रांजैक्शन वगैरह करोगे P2P के थ्रू या पैसा आएगा, तो भाई एक सिंपल सी बात है यार कि हम आज भी खुल के नहीं बता सकते कि ये हमने क्रिप्टो से कमाया है, हालांकि इसमें गलत कुछ नहीं है, ठीक है, या क्रिप्टो से हमने लिया है, क्योंकि इसको टैबू की तरह देखते हैं आज भी समाज के अंदर। अब भाई इसमें कहाँ गलती आ रही है, या गलती ये है, पहली बात तो इंडिया के अंदर रेगुलेशन नहीं है, ठीक है, रेगुलेशन बिल्कुल भी नहीं है कि कोई खुल के बता दे कि भैया ये P2P से आया है या हमने क्रिप्टो से करा, क्योंकि रेगुलेशन होती है तो भैया ये छुपाने की ज़रूरत हमें नहीं पड़ती, दूसरी बात, अगर हम लेजिट तरीके फॉर श्योर हम सारे लेजिट तरीके से मार्केट में काम करते हैं, सारे ही हम लेजिट तरीके, भाई ये मेहनत की कमाई है, ये जो पचास हज़ार रुपये है ना, ये मेहनत की कमाई है, ये चुराया ही नहीं है, ये बैंक से डाटा डाका नहीं मारा, ये रोड पे जाके किसी को पिस्टल दिखा के हमने चोरी नहीं करे, भाई ये हमारी मेहनत की कमाई है। अगर हम मेहनत की कमाई को ही हमें छुपाना पड़ रहा है तो इसका मतलब सिंपल ये है कि कहीं ना कहीं हमारे मन में डर है कि भाई सामने वाला गलत ना सोचे इस पैसे को लेकर, ठीक है। और भाई अब बता भी नहीं सकते, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा मेरे भाई, मैं ना एक ट्विटर का जो अकाउंट है उसमें एक ट्वीट है, ठीक है, ट्वीट का ना मैं आपके सामने साथ ना लिंक शेयर कर रहा हूँ इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में। भाई कृपया करके इस वाले ट्वीट को जितना हो सके उतना रीट्वीट कर देना, हेल्प हो जाएगी सामने वाले की भी, प्लस हमारी जो कम्युनिटी है ये और मजबूत हो सकती है। और आपका इस वीडियो का टेक अवे ये है कि P2P बिल्कुल ना करें, P2P से आपके अकाउंट फ्रीज हो रहे हैं, ठीक है, P2P से जो सामने वाली पार्टी है वो यूएसडीटी भी नहीं दे रही, कुल मिला के टोटल स्कैम का धंधा चल रहा है। इस धंधे में आप बिल्कुल भी ना आए, गलतियां होती हैं दूसरे से, आपको सीखनी है। प्लस अगर हमारी कम्युनिटी में किसके साथ गलत भी हो रहा है तो भाई हमें उसे सपोर्ट करना है, क्योंकि इन दी एंड इससे हमारी कम्युनिटी ही मजबूत होगी, हल्की नहीं होगी, ठीक है। तो भाई ये एक ट्वीट का जो है मैं इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स पे जाके देख लेना, कृपया करके यार रीट्वीट कर देना, क्योंकि रीट्वीट कर दोगे तो भाई सामने वाले की भी हेल्प हो जाएगी। Guys thank you so much, उम्मीद कर रहा हूँ कि आपको समझ में आया होगा जो मैंने आपको बताया। समझाने के लायक तो कुछ था ही नहीं इसमें। और भाई ये जो सारी बातें चल रही हैं इनसे हमें शायद बच के रहना है, संभल के रहना है। बी सेफ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखें। क्रिप्टो करेंसी जिंदाबाद, क्रिप्टो मार्केट जिंदाबाद, क्रिप्टो इन्वेस्टर जिंदाबाद।